आज का यह वीडियो Rajasthan pharmacy counsil के स्टूडेंट के लिए है, इसीलिए इस वीडियो को पूरा देखें ताकि जब आप अपना फार्मेसी का एजुकेशन कंप्लीट कर ले और जब आप रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करें और इस तरह की समस्या आए तो आप इसको इस तरह से ठीक कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि Rajasthan pharmacy counsil का ये ऑफिशियल वेबसाइट है, जहां पर स्टूडेंट अपने फार्मेसी की पढ़ाई करने के बाद अपने रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करते हैं। सारा प्रोसेस ऑनलाइन है और सबसे पहले आपको यहाँ पर जा कर के अपना एप्लीकेशन सबमिट करना पड़ता है और पेमेंट करना पड़ता है। उसके बाद इन स्टूडेंट का कहना है कि मेरा कॉलेज का वेरिफिकेशन अभी तक इनकम्प्लीट है, वो ग्रीन क्यों नहीं हुआ। तो मैं आपको बता दूं कि कॉलेज का वेरिफिकेशन एक लंबा प्रोसेस होता है। जैसे कि हमारे कॉलेज जहां मैं काम करता हूं, हमारे पास किसी स्टूडेंट जो राजस्थान से होते हैं और वह अगर वो Rajasthan pharmacy counsil में अप्लाई करते हैं पढ़ाई कंप्लीट होने के बाद, तो उस काउंसिल से यानी Rajasthan pharmacy counsil से हमारे पास मेल आता है और साथ ही साथ स्पीड पोस्ट के द्वारा भी हमें वेरिफिकेशन मांगा जाता है। फिर उसके बाद हम लोग उस मेल का रिप्लाई करते हैं और जो स्पीड पोस्ट है उसको भी हम लोग कॉलेज के लेटर पैड में यह लिख करके बताते हैं कि जो स्टूडेंट हैं ये हमारे स्टूडेंट के बोनाफाइड स्टूडेंट हैं, इन्होंने यहाँ पर पढ़ाई की, अपने हॉस्पिटल ट्रेनिंग इनकी इतने इतने से इतने दिनों तक थी और इनका मार्कशीट हम लोग प्रिंसिपल से अटैच करवा करके और उस लेटर जो वेरिफिकेशन लेटर है उसमें भी प्रिंसिपल से साइन करवा करके हम लोग वेरिफिकेशन करते हैं। और जब वो वेरिफिकेशन स्पीड पोस्ट के माध्यम से काउंसिल पहुंचता है तब जा कर के आपका ये college verification वाला प्रोसेस कंप्लीट होता है। अलग-अलग स्टेट का समय अलग-अलग होता है। जैसे कि जो इंटर स्टेट होते हैं यानी अपने ही स्टेट के होते हैं वो काम एक या दो दिन में कंप्लीट हो जाता है और अदर स्टेट में ये काम पंद्रह से बीस दिनों में होता है। और अगर आपका स्टेट ज़्यादा दूर है तो तीस दिन का मिनिमम समय लगता है। तो ज-, आ-, अगर आप परेशान हो रहे हैं तो सबसे पहले आप अपने कॉलेज में पूछिए कि क्या उनको Rajasthan pharmacy counsil से कोई मेल प्राप्त हुआ है या स्पीड पोस्ट के माध्यम से कोई लेटर आया है वेरिफिकेशन का, और अगर आया है तो आप अपने कॉलेज में रिक्वेस्ट करें कि जल्द से जल्द उसका जवाब दें और वेरिफिकेशन लेटर बना करके Rajasthan pharmacy counsil को भेज दें। तभी ये जो अभी ग्रीन नहीं हुआ है ग्रीन हो जाएगा और आपका college verification कंप्लीट होगा और तभी आगे चल करके आपको जो है सर्टिफिकेट प्राप्त होगा फार्मासिस्ट के रजिस्ट्रेशन का। इसके अलावा आपके मन में कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।